हेलो, नमस्कार। आप सुन रहे हैं Jk News Network और मैं हूं अनुजा कश्यप। दिन भर की अहम खबरों को लेकर के आप सबके बीच। 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के दिन ट्रैक्टर परेड में फैले हिंसा के बाद किसान आंदोलन कमजोर पड़ता नजर आ रहा है। हिंसा के बाद कई किसान संगठनों ने जहां आंदोलन से अपना हाथ खींच लिया, वहीं दिल्ली पुलिस ने इस मामले में अब एक्शन लेना शुरू कर दिया है। पुलिस ने दिल्ली हिंसा मामले में अब तक 33 एफआईआर दर्ज किए हैं और राकेश टिकैत, योगेंद्र यादव और मेधा पाटकर समेत 36 नेता किसान नेताओं के खिलाफ लुकआउट नोटिस भी जारी किया है। ट्रैक्टर रैली में हुई हिंसा के बाद पुलिस की कार्रवाई अब संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा, हम दिल्ली पुलिस द्वारा भेजे गए नोटिसों से डरते नहीं हैं। सरकार 26 जनवरी की हिंसा के लिए हमें दोषी ठहरा नहीं कर सकती। कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन को खत्म करने का यह एक प्रयास है, यह स्वीकार्य नहीं है। असली दोषियों के खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय पुलिस शांति से विरोध कर रहे किसानों को गिरफ्तार कर रही है। सरना आदिवासी धर्म कोड बिल केंद्र सरकार से पास नहीं होने के विरोध में केंद्रीय सरना समिति आंदोलन के मूड में है। केंद्रीय सरना समिति आगामी 31 जनवरी 2021 को रेल रोड चक्का जाम करने का आह्वान करेगी। इसको सफल बनाने के लिए समिति के प्रतिनिधिमंडल गुरुवार को रांची के अनगरा और सिल्ली प्रखंड के ग्रामीणों से मिलेंगे। इस संबंध में केंद्रीय सरना समिति के केंद्रीय अध्यक्ष फूलचंद्र टिर्की ने कहा है कि 2021 जनगणना का वर्ष है एवं अभी तक केंद्र सरकार ने आदिवासियों को उनका मौलिक अधिकार नहीं दिया है। आदिवासी वर्षों से सरना कोड की लड़ाई लड़ रहे हैं। झारखंड सरकार भी बिना राज्यपाल के सहमति के सरना आदिवासी कोड सरकार को भेज दिया है। केंद्र सरकार, राज्य सरकार आदिवासियों को ठगने का काम कर रही है। झारखंड के हजारीबाग जिले के अंतर्गत बरका गांव के इसको गुफा के पास मेले का आयोजन किया गया। यहां पाषाण काल के विशाल गुफा एवं हजारों शैल चित्रों को लोगों ने देखा। यह हजारीबाग जिले के बरका गांव प्रखंड के अंतर्गत नापो खुर्द पंचायत में स्थित है। यहाँ मेले का आयोजन पिछले 25 वर्षों से किया जाता है। मेले के उपलक्ष्य में समिति के द्वारा नागपुरी हिंदी ऑर्केस्ट्रा का आयोजन भी किया गया। इसका शुभारंभ मुख्य अतिथि बरका गांव के विधायक अंबा प्रसाद ने फीता काटकर किया। मौके पर विधायक अंबा प्रसाद ने कहा है कि मेले का आयोजन करने से आपसी दूरियां मिटती हैं। ऐसे ही क्षेत्र में मेले का आयोजन होते रहना चाहिए। इससे हमारे सांस्कृतिक और हमारे गांव की पहचान बनी रहती है। पानी की किल्लत को देखते हुए उन्होंने ये भी कहा कि जल्द ही विधायक मद से यहाँ डीप बोरिंग कर पानी की समस्या दूर करेंगे। इसके अलावा इस क्षेत्र को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने की विशेष पहल भी होगी। मौसम विभाग ने भी चेतावनी से भरी एक एडवाइजरी भी जारी की है। इससे साफ किया गया है कि अगले तीन दिनों तक देश के कई राज्यों के हिस्सों में शीतलहर का प्रकोप रहेगा। मौसम फिर बदलने के आसार नजर आ रहे हैं। देश के कुछ इलाकों में बारिश की संभावना है। झारखंड में मौसम एक बार फिर करवट लेता नजर आएगा। मौसम विभाग द्वारा जारी पूर्वानुमान के अनुसार 28 व 29 जनवरी को रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग सहित कई जिलों में बारिश की संभावना है। राज्य के मध्य, उत्तर पश्चिम, दक्षिणी भागों में 28-29 जनवरी को बादल छाए रहेंगे। साथ ही मेघ गर्जन के साथ बारिश भी होने के आसार हैं। आज के खबरों में बस इतना ही। जल्द मिलेंगे कुछ खास और अहम खबरों को लेकर के। तब तक के लिए आप बने रहें Jk News Network के साथ।